C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वराप्रस्तुत है द्वितिये भाषा के रूप में हिंदी शिक्षन के लिए कक्षा साथ की पाठे पुस्तक दूर्वा का एक पाठ पाठ का शीर्शक है जलकारी बाई सन 1857 अपने महल में रानी लक्ष्मी बाई चिन्तित अवस्ता में बैठी है रानी के सामने नाना साहब और कुछ विश्वास पात्र सामंत भी चिन्तित बैठी है तभी रानी उट खड़ी होती है जासी के वीरों अंग्रेजों की विशाल सेना ने जासी को चार ओर से घेल लिया है हमारी सेना के अनेक योधा वीरगती प्राप्ट कर चुके है गुच सरदार अंग्रेजों से जा मिले है अब हमारे सामने सिर्फ एक ही रास्ता बचा है एक ही रास्ता के हम किले का भट खोल दे और अंग्रेज सेना को युद्ध के लिए ललकारे जासी की रक्षा के लिए अपने प्राणों के बलिदान का अफसर आ गया है राने मा जासी पर अपने प्राण नियोचावर करने के लिए हम हमेशा तयार है तावोता राव की सुरक्षा का प्रबंध भी हम कर लेंगे लिकिन जान बूझ कर अंग्रेजों की सेना के सामने जाकर प्राण देरे में कोई समझदारी नहीं है उचित तो ये होगा कि किसी तरह तिले से सुरक्षित निकल कर हम फिर से सेना को संगठित करें ठीक है मैं आपकी यूजना से सहमत हूँ लेकिन अब इस अंग्रेज सेना का घेरा तोड़ कर किले से बहा निकल पाना आसान नहीं है आप तो जानते ही हैं कि अंग्रेजों के भेदिये महल के भीतर भी हैं ये गदार हमारी छोटी छोटी बातें अंग्रेजों तक पहुचा रहे हैं ऐसी इस्तिती में चुही की तरह बिल में गुसे रहने से तो अच्छा है हम शेर की तरह शत्तू पर तूट पड़े महरानी आप जैसी वीरांगना को हम मरने के लिए अंग्रेजों की सेना के सामने नहीं धकिल साथ मैं सामंत की बात से सहमत हूँ आपका ये निर्णे वीरोचित तो है पर रणनीती की द्रिष्टी से उचित नहीं है महरानी हमें कोई दूसरा रास्ता निकालना होगा महरानी आपकी पराजय केवल रानी लक्षमि बाई की पराजय नहीं होगी वह जहांसी की पराजय होगी और यदि जहांसी इतनी आसानी से पराजित हो गई तो पूरे भारत में चल रहा स्वाधीनता संग्राम ही खत्रे में पड़ जाएगा महाराणी सब की निगाहें आप पड़ की है महाराणी सुझाओ बिल्कुल सही है महाराणी की जाए कहो दूद क्या समाचार लाए हो रानी मा समाचार शुब नहीं है अंग्रेजु की सेना का घेरा छाची के चार ओर बहुत कड़ा हो गया है उन्होंने आपको जिन्दा ही पकड़ने की इठान रखी है उनकी ये हिमत दूद तुम जाओ और घटनाओं पर कड़ी निगाह रखो जी महाराणी जी महाराणी की जय नाना साहब जी महाराणी मैं किसी भी हालत में अंग्रेजों की बंदी नहीं होना चाहती मैं जासी की रक्षा करते करते शहीद हो जाना पसंद करूंगी नाना साहब आप आदेश देख हम अंग्रेजों पर तूट पढ़ना चाहते हैं महरानी की जै आओ आओ जलकारी बाई तुम ठीक समय पर आई हूँ कहो तुमारी सेना की क्या तैयारी है रानी मा नारी सेना अगली पंक्तियों में लड़ने के लिए तैयार खड़ी है बस आपके आदेश की प्रतीक्षा है किन्तु किन्तु क्या निसंखो चोकर कहो गुस्ताखी माफो रानी मा मुझे इस निर्नायक युद्ध के लिए आपके वस्त्र आपकी पगड़ी और आपकी कल्गी चाहिए ठीक है जलकारी तुम्हारी ये इच्छा अवश्य पूरी होगी आओ हमारे कक्ष में चलो जीप चलिए माहरानी साइबा अब अधिक सोचने का समय नहीं है मैदान में उतरने का समय है ये आदेश दे रही थी रानी लक्षमी बाई की वेश भूशा में सजित जलकारी बाई तुम तो हूँ बहू लक्षमी बाई लग रही हो तभी रानी लक्षमी बाई ने प्रवेश किया आप ठीक के रहे हैं नाना साहब महरानी की जय मेरा रानी मा का हम शकल होना शायद आज ही सार्थक हो सकता है जलकारी बाई तुम्हारी योजना क्या है ये तो बताओ मेरी योजना ये है कि मैं अपनी सेना लेकर किले के मुख्य द्वार पर अंग्रेजों को उल्जा कर रखूंगी इससे उनका पूरा ध्यान मुझ पर बना रहेगा वो रानी समझ कर मुझे घेरने का प्रयत्न करेंगे इतने में रानी मा दामोदर सहित अपने वीर सैनिकों को लेकर महल से दूर निकल जाएंगी लेकिन जलकारी बाई मैं तुम्हें जान बूचकर मौत के मुँमें कैसे जाने दूँ रानी मा आप ही ने हमें सिखाया है कि वीरांगनाएं मौत से नहीं डरती हम प्राणों की बाजी लगा कर भी जासी की रक्षा करेंगे जलकारी बाई ठीक कहती है महरानी अब आप देर मत कीजिए जलकारी बाई जैसा कहती है वैसा ही कीजिए महरानी की जै लक्षमी बाई के वेश में जलकारी बाई अंग्रेजी सेना पर टूत पढ़ती है अंग्रेजी सेना को काटती हुई जलकारी बाई आगे बढ़ती है जलकारी बाई के शरीर पर अनेख खाव लग जाते हैं और वो निढ़ाल होकर गिर जाती है ये देखकर जैनरल अपने सेनिकों को हुक्म देता है सिपाहियो चाशी की रानी को जिंधा पकड़ना हाई चार होर से खेलो इसे चाशी की रानी तुम बहाँ बहादू हो हम तुमारी बहादुरी को शलाम करते हां लेकिन आप तुम हमारी बंदी हो जनरल चाशी की रानी को सिंधा पकड़ना तुम्हारे बूते की बात नहीं है वो जीवित रहने तक सतंत रही रहेंगी रानी जासी की चे चे शीपा हाई जलकारे बाई का मृत चरीर धरती पर पड़ा था और जनरल रोज अवाक खड़ा एक वीरांगना को मन ही मन सलाम करता रहा जलकारी बाई अभी आप सुन रहे थे ये कारेक्रम कलाकार हर्ष बाला सुष्मा शर्मा सुनील लोहिया मंगत राम कींती आनंद अशोक मलकानी मुहम्मद मनसूर आलम खां तथा सुचित्र गुपता ध्वन्यंकन बटी लैंग रिंग्डो निर्मान निर्देशन एवं ध्वनी संपादन वंधना अरिमर्दन तथा प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T.